किसानों पर कई बार बर्बरता देखी गई है और ऐसी ही एक खबर कर्नाटक के चित्रदुर्ग जिले से भी आ रही है। दरअसल नए समर्थन मूल्य यानी MSP के तहत बाजरे की खरीद के लिए होसदुर्गा में किसानों की कतार लग गई थी, जिसके बाद लाइन में खड़े किसानों के बीच आक्रोश फैल गया और नतीजन पुलिस ने उन पर लाठीचार्ज कर पिटाई कर दी है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बाजरा उत्पादकों में आक्रोश पंजीकरण रद्द होने की वजह से हुआ था, जिसके बाद भीड़ को तितर-बितर करने के लिए पुलिस ने लाठीचार्ज किया था। इस घटना के बाद चित्रदुर्ग और चिक्काजुर किसानों से सरकार नाराज हो गई है। वहीं चित्रदुर्ग जिले के होसदुर्गा कस्बे में बाजरा केंद्र में रजिस्ट्रेशन करवाने के लिए किसान इकट्ठा हुए थे। इस समय पुलिस और किसानों के बीच बात चल रही है। किसानों की मांग है कि वर्तमान बाजरा खरीद की पंजीकरण डेट की अवधि को आगे बढ़ाया जाए। राज्य सरकार ने 19 अप्रैल को आदेश जारी किया था कि 2021 से 2022 के बीच केंद्र सरकार की न्यूनतम समर्थन मूल्य निर्धारण योजना के तहत
उन किसानों को छोड़कर जो पहले ही बाजरा बेच चुके हैं।
शेष बाजरा उगाने वाले पात्र किसानों से तीन हजार तीन सौ सतहत्तर रुपये प्रति क्विंटल पर राज्य सरकार ने बाजरे को रजिस्टर किया है और खरीद के लिए अनुमति दी है। Krishi Jagran के लिए रुक्मणी चौरसिया की रिपोर्ट।